तो देखिए, जो कॉम्बिनेशन आप लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, वो कॉम्बिनेशन है शनि और मंगल का। नॉर्मली आपने देखा होगा कि सैटर्न मार्स के योग को कई दफा मतलब एक क्षत्रिय पर्सनालिटी भी बोला जाता है। It means कि किसी की कुंडली में आपको सैटर्न मार्स का यदि कॉम्बिनेशन मिलेगा ना, तो ऐसे व्यक्ति को थोड़ा सा एक फाइटिंग पर्सनालिटी या क्षत्रिय पर्सनालिटी कुछ इस तरीके से भी डिस्क्राइब करते हैं। लेकिन ये तो चलो एक बुकिश थॉट हो गया जो सैटर्न और मार्स के कॉम्बिनेशन को मिला है। लेकिन कभी यदि इस कॉम्बिनेशन को आप टेक्निकली समझने का प्रयास करें, इसको पूरी तरीके से समझें कि ये कॉम्बिनेशन क्या करता है आपकी कुंडली में, और खासकर जब आपका ट्रांजिटिंग सैटर्न जो रहता है, बेसिकली कि आपका जो गोचर में जो शनि है वो जब आपके नेटल मार्स के साथ में संबंध बनाएगा, तब आपको किस तरीके की जो इवेंट्स हैं वो देखने को मिलेंगे। और आप लोगों को पता होगा कि अभी सैटर्न जो है वो मूव करने जा रहा है अपनी राशि। आप सब लोगों को पता होगा ना कौन सी राशि में जा रहा है सैटर्न अभी एट प्रेजेंट, कौन सी राशि के अंदर मूव, एक्वेरियस में जा रहा है, राइट।
एक्वेरियस में।
तो एक्वेरियस में सैटर्न जाने से आपकी लाइफ में क्या कुछ होने वाला है, हम उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन करता क्या है कुंडली के। तो देखिए, इस चीज को समझने के लिए आप दो चीजों को साथ में लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को जो बता रहा हूं कि कर्मा अलाइनमेंट में हम क्या करते हैं, कर्मा अलाइनमेंट में हम दो चीजों को बेस बनाकर चलते हैं। पहली चीज है कालपुरुष की कुंडली और दूसरी चीज जो है वो है ग्रहों का कारक तत्व। तो कालपुरुष की कुंडली और ग्रहों का कारक तत्व, इन दोनों के सामंजस्य को बिठाकर ही हम प्रिडिक्शन भी देते हैं और उसी के बेसिस पर हम सारी रेमेडीज भी करते हैं। और मैं ये हमेशा बोलता हूं कि जुपिटर के ट्रांजिट से ज्यादा सैटर्न का ट्रांजिट जो है वो काम करता है। रीजन बीइंग कि ये आपका कर्म कारक है। तो नॉर्मली हर व्यक्ति जो है वो साल दर साल के इवेंट अपने जुपिटर के ट्रांजिट से देखता जाता है। बट हम लोगों का मानना यह है कि सैटर्न का transit is the most important transit, क्योंकि ये आपके कर्मों की गतिविधियां बता रहा है कि आपका जो कर्म का जो साइकिल है, जो कर्म का जो पहिया है, वो किस प्रकार घूम रहा है, क्या कुछ चीजें आप एक्सपीरियंस कर रहे हो। तो काल पुरुष की कुंडली में सैटर्न जो है वो कर्म स्थान का मालिक है, यानी कि टेंथ हाउस का जो रूलरशिप है वो सैटर्न को मिली हुई है। और मार्स को कहाँ की रूलरशिप मिली हुई है? मार्स को रूलरशिप मिली हुई है लग्न की, और लग्न के साथ कौन से घर की रूलरशिप मिली हुई है काल पुरुष कुंडली के अनुसार? Eighth house.
तो अब इन सब चीजों को सोचकर देखिए, सैटर्न और मार्स के कॉम्बिनेशन को समझने के लिए ना आप टेंथ लॉर्ड और एट्थ लॉर्ड के कंजंक्शन को समझने का प्रयास कीजिए कि जब आपकी कुंडली में टेंथ लॉर्ड एट्थ लॉर्ड के साथ में संबंध बना ले, परस्पर दृष्टि संबंध बना ले, या एक साथ बैठ जाए, या राशि परिवर्तन कर ले, तो आपको अपने जीवन में क्या कुछ चीजें एक्सपीरियंस होगी अपने करियर में, हम उसके बारे में बात करते हैं। तो आप लोगों को पता होगा कि हम किस बेसिस पर ये सैटर्न और मार्स का कॉम्बिनेशन बना रहे हैं। सबसे पहला पॉइंट कि सैटर्न जो है वो आपके आ, मार्स के विद रिस्पेक्ट टू, यानी कि आपकी जन्म कुंडली में शनि और मंगल जो है वो एक दूसरे से पंचम स्थान या नवम स्थान या पहले स्थान में हो, यानी कि शनि और मंगल एक दूसरे से ट्राइन में हो, एक पांच नौ में हो। दूसरी पोजीशन जो है वो ये है कि सैटर्न से जो आपका मार्स है वो सेकंड हाउस में भी हो सकता है और सेवेंथ हाउस में भी हो सकता है। तो ये कुछ पोजीशन ऐसी हैं, ये पांच पर्टिकुलर पोजीशन ऐसी हैं जो बहुत हद तक आपके कर्म क्षेत्र में मार्स के कारक तत्वों को एंट्री दे देती। तो यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है? यहां पे आपको ये देखने को मिलता है कि मार्स को क्योंकि हम एंगर का कारक मानते हैं, डिस्प्यूट का कारक मानते हैं, फाइट्स का कारक मानते हैं, तो जाहिर सी बात है ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन है सैटर्न और मार्स का कि ये किसी की भी कुंडली में होगा तो उस जातक के जीवन में प्रोफेशनल डिस्प्यूट्स आपको बहुत देखने को मिले। उसके प्रोफेशन में कुछ ना कुछ झगड़े, कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी, कोई ना कोई बैक बाइटिंग, लेग पुलिंग जो है वो हमेशा चलती रही। और इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि जब आप कारक तत्वों की बात करते हो, सिग्निफिकेशंस की बात करते हो, तो आपके कर्म का जो कारक है वो शनि है, और जो एनिमिटी का कारक है, शत्रुता का कारक है, झगड़े का कारक है, वो मंगल है। तो आपकी किसी की भी कुंडली में सैटर्न और मार्स का एक साथ में कॉम्बिनेशन देखें या फिर वो वन फाइव नाइन के अंदर आप कॉम्बिनेशन देखें, तो कहीं ना कहीं आपको बैक बाइटिंग, कॉन्स्पिरेसी या फिर प्रोफेशनल डिस्प्यूट्स जो है ना वो आपको देखने को मिलेंगे। और ये बहुत हद तक आप मतलब पिक्चर में आता है व्यक्ति के। लेकिन कुछ चीजें ऐसी भी हैं जहां पर यही कॉम्बिनेशन जो है ना वो व्यक्ति को प्रोफेशनली बहुत अच्छा राइज देता है। और वो क्या है कि जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मार्स जो है वो भूमि का कारक भी है, मार्स जो है वो मशीनरी का भी कारक है, वो टेक्निकल चीजों का भी कारक है। इसलिए आप देखोगे कि शनि और मंगल का जब कॉम्बिनेशन आपकी कुंडली में बैठता है तो कहीं ना कहीं ये व्यक्ति टेक्निकल कामों में, मैकेनिकल कामों में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। और एक चीज मैं आपको और बता दूं कि हम जिस ज्योतिष की चर्चा कर रहे हैं उस ज्योतिष के अनुसार हम मंगल को स्किल्स का कारक भी मानते हैं। यानी कि अगर आप कोई भी ऐसे प्रोफेशन में हैं जिस प्रोफेशन के अंदर कोई पर्टिकुलर स्किल की आवश्यकता है और आप उस स्किल के अंदर काफी महारत आपने हासिल की है, आपने काफी डेप्थ में जाकर उस स्किल पर काम किया है, तो भी ये सैटर्न और मार्स का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा काम करता है। तो आप यदि किसी की कुंडली में सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन देखें और वो व्यक्ति यदि किसी टेक्निकल काम में है या किसी ऐसे काम के अंदर है जहां पर स्किल्स की मौजूदगी है, जहां पर स्किल्स का बहुत बड़ा रोल है, तो ऐसे में आप उस व्यक्ति को अपने प्रोफेशन में कुछ बहुत अच्छा करते पाएंगे। साथ ही साथ मंगल जो है ये आपकी देह का भी कारक है, ये फिजिकल बॉडी का कारक है। इसलिए जितने भी ऐसे प्रोफेशन हैं जहां पर आपकी देह इन्वॉल्व है, आपकी फिजिकल बॉडी इन्वॉल्व है, वहां पर भी ये लोग बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। इसलिए आप देखोगे कि सैटर्न मार्स के केस में आपको फिजियोथेरेपिस्ट भी देखने को मिलेंगे, सैटर्न मार्स के केस में आपको स्पोर्ट्समैन भी देखने को मिलेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं सैटर्न मार्स के केस में आपको मार्स की एनर्जी को चैनलाइज करना, उसको यूटिलाइज करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसलिए आपने देखा भी होगा कि जितने भी लोग सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन लेकर बैठे हैं या सैटर्न मार्स का एक दृष्टि संबंध लेकर बैठे हैं या एक्सचेंज लेकर बैठे हैं, ऐसे लोगों को नॉर्मली, जो मैंने पहले भी वीडियो डाले हैं, मैं आज फिर उस चीज को रिपीट कर रहा हूं कि सैटर्न मार्स के केस में व्यक्ति को मार्स के कारक तत्वों से जुड़ा रहना बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसलिए जब भी आप किसी की कुंडली में सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन देखें तो ऐसे व्यक्ति को आप फिजिकली एक्टिव रहने के लिए बोलिए या उसको मारक मार्स के कारक तत्वों से जुड़ा रहने के लिए बोलिए। इसलिए ऐसे व्यक्ति को कई दफा रेमेडी के तौर पर यह भी एडवाइस किया जाता है कि आप जमीन पर खाइए, जमीन पर आप सोइए, आप जमीन पर अपना ज्यादा से ज्यादा कार्य कीजिए, क्योंकि मार्स किस चीज का कारक है? मार्स कारक है भूमि का, और प्रोफेशन का कारक कौन है? प्रोफेशन का कारक है शनि। तो शनि और मार्स का कॉम्बिनेशन जब मिलेगा तो शनि को यदि आपने मजबूती देनी है तो शनि को मजबूती प्रदान करने के लिए आपको मार्स को काम पर लगाना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही आप मार्स को काम पर लगाओगे वहां पर आपका शनि जो है वो ट्रिगर हो जाएगा और आपको अपने प्रोफेशन में स्टेबिलिटी अचीव हो जाएगी। तो यहां पर ये जो कॉम्बिनेशन है सैटर्न और मार्स का, इसको इसी प्रकार से हम यूज करते हैं। तो जितने भी लोग डिफेंस में हैं, डिफेंस के अंदर सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा काम करता है। जितने भी लोग जो है स्किल्स के कामों में है उसके अंदर ये बहुत अच्छा काम करता है।
और यहां पर मार्स को ना हम एक और चीज का कारक मानते हैं, यूनिफॉर्म का कारक मानते हैं। तो यूनिफॉर्म को हम वर्दी बोलते हैं जो, जो बेसिकली, तो वैसे तो जो ड्रेसेस हैं या कपड़े हैं तो कपड़ों को हम शुक्र से जोड़कर देखते हैं, लेकिन जब आप यूनिफॉर्म की बात करोगे तो यूनिफॉर्म का कारक ग्रह जो है वो मार्स है। तो आपको यदि कोई ऐसा व्यक्ति दिखाई दे अपने आसपास जो यूनिफॉर्म से जुड़ा हुआ काम कर रहा है, स्कूल यूनिफॉर्म का काम कर रहा है, पुलिस यूनिफॉर्म का काम कर रहा है या किसी और तरीके की यूनिफॉर्म का काम कर रहा है, तो ये सब भी मार्स का डोमेन है। तो सैटर्न और मार्स जो है वो अगर व्यक्ति यूनिफॉर्म से जुड़ा हुआ कोई काम कर रहा है उसके अंदर भी बहुत अच्छा सक्सेस देगा। तो ये कुछ ये जो है ये कुछ एक चीजें हैं जो सैटर्न और मार्स के कॉम्बिनेशन में आपको देखने को मिलती है। और जाहिर सी बात है जिस फीमेल के चार्ट में, मैं फिर बोल रहा हूं ये चीज, और ये आगे प्रेडिक्शंस में हम सीखेंगे, मैं आपको बहुत सारी ऐसी प्रेडिक्शंस बताऊंगा कि कब किसी के आ, होने आने के बाद में या कब किसी के लाइफ में जब एंट्री होती है तो उसके चार्ट से आपके चार्ट पर क्या जो है वो असर पड़ता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूंगा, मान लीजिए कि किसी फीमेल का चार्ट आपके सामने है, तो आप किसी भी फीमेल के चार्ट में सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन देखिए कि क्या उसके चार्ट में सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन है। तो सैटर्न मार्स के कॉम्बिनेशन जिस फीमेल की कुंडली में होगा तो मार्स यहां पर किस चीज का कारक बन जाता है फीमेल की कुंडली में? आप में से बताएगा कोई मुझे कि अगर आप किसी फीमेल की कुंडली देख रहे हैं तो उसमें मार्स किस चीज का कारक बनेगा?
पार्टनर का उसके।
हस्बैंड का कारक बनेगा।
यस।
और हस्बैंड का कारक मार्स हो गया और प्रोफेशन का कारक कौन हो गया? प्रोफेशन का कारक सैटर्न हो गया।
सैटर्न।
तो इसका अर्थ क्या है कि जब किसी फीमेल की शादी होती है तो फीमेल की शादी होने के बाद उस फीमेल के हस्बैंड के करियर में कोई बहुत इंपॉर्टेंट चेंज जो है वो निकल कर आएगा। अब वो जो चेंज है वो पॉजिटिव चेंज होगा कि नेगेटिव चेंज होगा, ये डिपेंड करेगा कि सैटर्न मार्स के साथ में और कौन से प्लेनेट इन्वॉल्व हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि किसी फीमेल की कुंडली में सैटर्न के साथ में मार्स का लिंकेज है और जुपिटर का लिंकेज है, तो जुपिटर जो है वो एक्सपेंशन का कारक, मार्स किस चीज का कारक है? हस्बैंड का कारक। सैटर्न किस चीज का कारक है? कर्म का कारक। तो क्या होगा जब इस फीमेल की शादी होगी तो इसकी शादी के बाद इसके हस्बैंड का जो करियर है वो एक्सपेंड करेगा, उसमें एक्सपेंशन होगा। अगर यहां पर चंद्रमा जैसा प्लेनेट है तो सैटर्न मार्स मून का कॉम्बिनेशन है, लेट से किसी के भी चार्ट में सैटर्न मार्स मून का कॉम्बिनेशन, तो मून को हम चेंजेस के रूप में देखते हैं, मून को हम ट्रेवलिंग के रूप में देखते हैं। तो आप जिस भी फीमेल के चार्ट में सैटर्न मार्स मून का कॉम्बिनेशन देखो, आप इमीडिएटली उस फीमेल से पूछ लीजिए कि आपकी शादी के बाद या जब आप दोनों का आपस में जो लिंक हुआ तब से या ठीक उसी दौरान आपके हस्बैंड ने कोई बहुत इंपॉर्टेंट उनके करियर में चेंज आया, लाइक उन्होंने अपना करियर बदला हो या उन्होंने अपने करियर की जगह बदली हो, लाइक वो कहीं एक पर्टिकुलर प्लेस पे अपना काम कर रहे हो तो प्लेस चेंज करके वो किसी दूसरी जगह चले गए। और दूसरा, ऐसी फीमेल से आप ये भी पूछ सकते हैं कि क्या आपके हस्बैंड ने अपने करियर में चेंजेस के साथ साथ आपके अपने करियर में ट्रैवलिंग बहुत ज्यादा की है क्या? क्योंकि मून जो है वो फास्टेस्ट मूविंग प्लेनेट है, इसलिए हम उसको ट्रैवलिंग का कारक भी मानते हैं। इसलिए जो कॉम्बिनेशन है ना सैटर्न मार्स मून का, ये क्या बताता है फीमेल चार्ट के अंदर? ये फीमेल चार्ट के अंदर बताता है कि husband will have change in career and apart from that husband may have a lot of travelling related to his career. तो ट्रैवलिंग बहुत ज्यादा हो सकती है, चेंजेस काफी सारे हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप इस सैटर्न मार्स के कॉम्बिनेशन को पकड़ सकते हो। हालांकि मैं आपको पूरा एक समरी बना के दे दूंगा कि लाइक सैटर्न मार्स के साथ में, लाइक सैटर्न के साथ मार्स है और मान लीजिए सैटर्न मार्स के साथ में मून हुआ तो क्या होगा, सैटर्न मार्स के साथ में जुपिटर हुआ तो क्या प्रेडिक्शन बनेगी, सैटर्न मार्स के साथ में केतु हुआ तो क्या प्रेडिक्शन बनेगी। बट इसको आप अपनी तरफ से सोचने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि मैंने आपको कारक तत्वों को ऑलरेडी डिफाइन किया है। अब हम इस बारे में बात करेंगे कि अभी जो सैटर्न का ट्रांजिट होने जा रहा है, तो सैटर्न का ट्रांजिट ये जो होने जा रहा है ये आपके जीवन में कौन कौन से मेजर बदलाव लेकर आएगा। तो आपके जीवन में बदलाव लाने से पहले मैं सबसे पहले आप लोगों से ये जानना चाहूंगा कि आप लोग मेरे को ये बताइए कि आपके एक्वेरियस साइन में कौन सा प्लेनेट, यहाँ पे कोई है ऐसा जिसके एक्वेरियस साइन में कोई प्लेनेट हो, पर्टिकुलर एक्वेरियस?
जी सर।
जी, जुपिटर।
जी सर।
ओके, आपके जुपिटर है और आप?
सर मेरा सन, जुपिटर और वीनस तीनों भी।
सन, जुपिटर और वीनस तीनों है, ठीक है।
जी।
फेम का कारक ग्रह कौन है?
सन।
फेम का कारक ग्रह सन है।
एक्सपेंशन का कारक ग्रह कौन है?
Jupiter,
Jupiter,
पैसे का कारक ग्रह कौन है? वेल्थ का।
Venus.
Venus.
इसका मतलब क्या है कि आपने बताया कि भाई सन जुपिटर वीनस मेरा एक्वेरियस में है, एक्वेरियस में सैटर्न ट्रांजिट करते जा रहा है, तो सैटर्न के ट्रांजिट का एक्वेरियस में मतलब क्या है कि इन ढाई सालों के अंदर, ये जो ढाई साल रहेंगे एक्वेरियस के, आपको पैसा भी मिलेगा, आपको एक्सपेंशन भी मिलेगी, प्लस आपको रिकॉग्निशन भी मिलेगी, जिसको आप फेम के रूप में बोलते हैं। मतलब लोग आपके काम को पहचानेंगे कि who you are and what you are doing actually. तो this is a beautiful time period for for an individual who is having Sun, Jupiter and Venus in Aquarius. तो ऐसे व्यक्ति के लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड ये रहने वाला है जिसका सन जुपिटर वीनस एक्वेरियस में। तो लेकिन हम मार्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो अब मान लीजिए किसी का एक्वेरियस में मार्स है, तो जिन लोगों का भी एक्वेरियस में मार्स है और वो लोग किसी भी तरीके से मार्स को अपने काम में यूज नहीं कर रहे हैं, मार्स को यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों को अपने कार्य क्षेत्र में बहुत दिक्कतें आने वाली हैं। उनके कार्य क्षेत्र में किसी ना किसी तरह का कोई झगड़ा होने वाला है, किसी ना किसी तरह का कोई जो है वो कहते हैं कॉन्स्पिरेसी होने वाली है, झगड़ा होने वाला है, या कुछ भी इस तरीके की चीजें जो है आपके कार्य क्षेत्र में हो सकती हैं। लेकिन ये किसके साथ होंगी? जिसका एक्वेरियस में मार्स होगा और वो व्यक्ति किसी भी रूप से मार्स को अपने जीवन में यूज नहीं कर रहा। अब और कोई व्यक्ति है सपोज कीजिए जिसका एक्वेरियस में मार्स है और वो मार्स की चीजों में ही काम कर रहा है, तो मान लीजिए आप जितने भी लोग हैं आप में से कोई सपोज कीजिए वास्तु कंसल्टेंट है, तो जो कोई भी व्यक्ति वास्तु कंसल्टेंट है तो जाहिर सी बात है वास्तु जो है भूमि से संबंधित काम है और सैटर्न जो है वो मार्स की तरफ जा रहा है, तो जाहिर सी बात है आपका वास्तु जो है वो बहुत अच्छा चलेगा, बहुत अच्छा काम करेगा, बशर्ते मार्स के साथ साथ और नेगेटिव प्लेनेट वहां ना हो, मून ना हो, केतु ना हो, राहु ना हो, क्योंकि वहां पर आपको अपनी प्लानिंग कुछ और तरीके से करनी पड़ेगी। लेकिन यदि आपका सैटर्न के साथ में मार्स है तो हंड्रेड परसेंट आप बोल सकते हैं कि भाई अगर आप मार्स के काम में हैं तो ये टाइम पीरियड आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। अगर कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के काम में है उसके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, कोई टेक्निकल काम के अंदर है उसके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। तो ये जो सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन है ये एक लेमन के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन जो व्यक्ति मार्स को यूज करके अपने जीवन में चल रहा है उसके लिए ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है।
और यदि आपका एक्वेरियस में मार्स है और आप मार्स के टाइम मार्स के कारक तत्वों को ऑलरेडी लेकर चल रहे हैं अपने काम में, तो जाहिर सी बात है ये अगले जो ढाई साल आपके रहने वाले हैं ये आपके लिए काफी फ्रूटफुल हो सकते हैं। बस सिर्फ और सिर्फ आप इस मार्स को अलाइन कर लें और मार्स के साथ में जो बाकी प्लैनेट्स हैं, मून है, राहु है, केतु है, उनको आप अलाइन कर लें। तो हमारा जो सारा खेल है, हमारा जो सारा निचोड़ है, हमारा सारा निचोड़ जो है वो अलाइनमेंट पर है कि हम किस तरीके से कॉम्बिनेशंस को अलाइन करेंगे। और यदि हम किसी कॉम्बिनेशन को अलाइन कर भी रहे हैं और साथ में कोई और नेगेटिव प्लैनेट वहां पर लिंक कर गया, राहु कर गया, मून कर गया, केतु कर गया, तो उनको और साथ में हमें किस तरीके से अलाइन करना पड़ेगा, इन सब चीजों के बारे में हमारा आगे डिस्कशन है। तो इन सब चीजों पर ध्यान रख के आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा। और आगे हम इस बारे में बात करेंगे कि सैटर्न अगर मार्स की तरफ जाएगा और मार्स के साथ में यदि केतु है तो क्या चीजें आपको पिक्चर में आएंगी, मार्स के साथ यदि राहु है तो क्या पिक्चर में आएगा, मून है तो क्या पिक्चर में आएगा, मरकरी है तो क्या पिक्चर में आएगा। तो इन सब चीजों को लिंक करना, इनकी एक लिंकेज बनाना, यही हमारा उद्देश्य है इस थ्योरी के अकॉर्डिंग।